मुलायम सिंह यादव का जन्म 22 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस को इटावा जिले के सैफई गांव में मूर्ति देवी व सुघर सिंह यादव के किसान परिवार में हुआ। मुलायम सिंह यादव अपने पांच भाई बहनों में रतन सिंह यादव से छोटे व अभयराम सिंह यादव, शिवपाल सिंह यादव, राजपाल सिंह और कमला देवी से बड़े हैं। प्रोफेसर रामगोपाल यादव इनके चचेरे भाई हैं। पिता सुघर सिंह उन्हें पहलवान बनाना चाहते थे, किंतु पहलवानी में अपने राजनीतिक गुरु चौधरी नत्थू सिंह को मैनपुरी में आयोजित एक कुश्ती प्रतियोगिता में प्रभावित करने के पश्चात उन्होंने नत्थू सिंह के परंपरागत विधानसभा क्षेत्र जसवंत नगर से अपना राजनीतिक सफर शुरू किया। राजनीति में आने से पूर्व मुलायम सिंह यादव आगरा विश्वविद्यालय से राजनीति विज्ञान में स्नातकोत्तर एम शून्य ए शून्य और बी शून्य टी शून्य करने के उपरांत इंटर कॉलेज में प्रवक्ता नियुक्त हुए और सक्रिय राजनीति में रहते हुए नौकरी से त्यागपत्र दे दिया। राजनीतिक यात्रा उन्नीस सौ सड़सठ में वह उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य चुने गए। 1977 में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री बने। 1980 में वह लोकदल के अध्यक्ष बने। 1982 से 1985 तक उन्होंने उत्तर प्रदेश विधान परिषद में विपक्ष के नेता के रूप में पद संभाला। उन्नीस सौ नवासी में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। 1990 में वह चंद्रशेखर की पार्टी जनता दल समाजवादी में शामिल हुए। उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने समाजवादी पार्टी सोशलिस्ट की स्थापना की। उन्नीस सौ तिरानवे में वह दूसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। उन्नीस सौ छियानवे में वह मैनपुरी क्षेत्र से ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य चुने गए थे। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह संयुक्त मोर्चा गठबंधन सरकार के अंतर्गत भारत के रक्षा मंत्री बने। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने दो लोकसभा सीटों संभल, कन्नौज से चुनाव लड़ा और दोनों ही सीटें जीती। 2003 में वह तीसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। 2004 में उन्होंने एक सौ तिरासी, आठ निन्यानवे वोटों के अंतर से गन्नौर विधानसभा सीट पर जीत दर्ज की थी, जो अब तक की सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड माना जाता है। 2004 में उन्होंने मैनपुरी क्षेत्र से लोकसभा चुनाव जीता। 2014 में उन्होंने सोलहवीं लोकसभा चुनाव के दौरान दो सीटों आजमगढ़, मैनपुरी से चुनाव लड़ा और दोनों ही सीटों पर जीत दर्ज की। मुलायम सिंह जी का काफी लंबी बीमारी के कारण 10 अक्टूबर 2022 को मेदांता अस्पताल गुरुग्राम में निधन हो गया।